कल CBI ने चार्जशीट फाइल की है सो कॉल्ड शराब घोटाले में और उस चार्जशीट में मनीश सिसोधिया जी का नाम नहीं है तो एक तरह से CBI ने मनीश सिसोधिया को क्लीन चिट दे दी CBI और E.D. के लगबग 800 ओफिसर्स पिछले चार महीनों से इस केस पर काम कर रहे हैं इं एजन्सीज ने रात दिन काम कर रहे हैं 24 गणटे काम कर रहे हैं उनको एक ही काम दिया गया था estarी कि कुछ भी करो मनीश सिसोधिया के खिलाफ कुछ भी सबूत लेकि आओ मनीज से सौधिया को गिरफतार करना है कल की चाज़ शीर से ये थाबित हो गया कि इनको मनीज से सौधिया के खिलाफ रती भर भी सबूत नहीं मिला इतना सा भी सबूत नहीं मिला चुनाव के एक हफता रह गया 800 अफसरों ने काम किया, 24 घंटे काम किया, 500 से ज़्यादा जगे रेड मारी, मनी सिसोदिया जी के सारे ठिकानों पे रेड मारी गई, उनकी दिवारे तोड़ तोड़ के देखा गया कि अंदर कहीं कैश तो नहीं है, ये कह रहे थे 10,000 करोड का गोटाला है, उनके गदे फाड भड़के देखे गए कि उनसमें कोई पैसा तो नहीं है, उनके लॉकर सारे देखे गए, मनी सिसोदिया का एक ही बैंक लॉकर है, वो देखा गया, मनी सिसोदिया कि जितना गाउं में सारे रिष्टेदारों सब की जाच कर लिए इनोंने, कुछ भी नहीं निकला, तो कल की चार्ज शीट ये दिखाती है कि इनको रती भर भी सबूत नहीं मिला, और ये जो कह रहे हैं कि अभी जाच जारी है और एडिशनल सप्लिमेंटरी चार्ज शीट आ सकती है, वो तो अब अपना चेहरा बचाने के लिए फेस सेविंग के लिए और क्या कहेंगे, हमारी जाच तो प्रधानमंत्री जी जिन्दिकी भर कराएंगे, जब तक हम जिन्दा हैं तब तक जाच चलती रहेगी, 2015 में जब हमारी सरकार बनी थी तब से जाच शुरू है, सारी एजेंसी हमारी जाच करने में लगी हुई है, तो हमारी जाच तो जिन्दिकी भर जा रही है, लेकिन अब तक इन लोगों को आज तक जो इनोंने जाज की उसमें रत्ती भर भी इतना सा भी सबूत नहीं मिला 25 पैसे की भी इनको कहीं गड़बड नहीं मिली तो मैं हमेशा कहता हूँ प्रधान मंत्री जी से हम इमानदारी का सर्टिफिकेट लेके आया है प्रधान मंत्री जी पर्सनली इस केस को मॉनिटर कर रहे थे मेरे सुत्रों ने बताया है प्रधान मंत्री जी पर्सनली CBI डिरेक्टर से मिलते थे प्रधान मंत्री जी पर्सनली ED डिरेक्टर से मिलते थे उनको प्रधानमंत्री जी ने निर्देश दिये हुए थे कि कुछ भी करो मनी सिसोदिया को गिरफतार करो लेकिन सारी जाँच के बावजूद ये मनी सिसोदिया के खिलाफ जरासा भी सबूत नहीं ले पाए आज हम गर्व के साथ पूरे देश के सामने कह सकते हैं केजरीवाल कट्टर इमानदार है हमारी पार्टी कट्टर इमानदार है और हमारे खिलाफ इन लोगों ने पूरी जाँच कर ली हमारे खिलाफ जरासा भी सबूत ये लोग नहीं ला पाए इसी आज मैं खड़ाओ के कहता हूँ मैं कट्टर इमानदार हूँ भारतिय राजनीती के अंदर एक भी नेता आज ऐसा नहीं है जो खड़ाओ किया दे किया कि उटकारि आहां धरू हूँ मैं BJP के नेताओं को चैलेंज करता हूं को खड़ाओ कि गी टक्लिधा है इसी वज़य से इनको तकलीफ है इसी वज़े से ये रोज कीचड फैंकते हैं हमारे उपर लेकिन उन्हों ने इतनी हमारी जाँच कर ली सारी फाइलों की जाँच कर ली सारे अफसरों को लगा दिया सारी एजेंसिस को लगा दिया ये कुछ नहीं निकाल पाए आज तक केवल शराब भोटा लेने किसी केस में कुछ नहीं निकाल पाई मेरी अब हाद जोड़के प्रधानवंतरी जी से एक ही अपील है प्रधानवंतरी जी कहते हैं आप 18 गंटे काम करते हैं 18 के 18 गंटे आप बस यही सोचते हैं कि मैं किस तरह से केजरिवाल को किस तरह से केजरिवाल के मंतरियों को गिरफतार करूं किस तरह से केजरिवाल पे कीचड फेंको मेरा आप से निवेदन है 18 में से 2 गंटे भी अगर आप देश के लिए काम कर लें तो देश में महगाई और बेरुजगारी जिससे जनता तरस्त है उससे थोड़े सी लोगों को निजात मिल जाएगी इतना नेगेटिव इतना नेगेटिव मत बनी है थोड़ा सा पॉजिटिव सोचिए जनता के बारे